अस्सलाम वालेकुम। I hope you guys are doing well. हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। ये vlog मैं शुरू कर रही हूँ अपने बच्चों के साथ। हमारा लॉन्ग वीकेंड था, वीकेंड बहुत अच्छा रहा। लॉन्ग इसलिए था कि बच्चों को फ्राइडे को, सैटरडे संडे को तो छुट्टी होती है, मंडे को भी थी और वेनसडे को भी थी। मीरा मितवोक को भी आप लोगों को छुट्टी थी ना? वेनसडे को भी छुट्टी थी। तो इन्हें इकट्ठी फाइव हॉलीडेज़ थी। फिर इसको अब हमने कुछ अच्छा सा हॉलीडेज़ को स्पेंड भी करना था। ये तो पॉसिबल नहीं था कि फाइव डेज़ इकट्ठे फाइव डेज़ बच्चे घर रहें। ये तो बच्चों ने तो फिर हमें पागल कर देना था। ऐसा ना होता कि हम घर से बाहर होते और बच्चे अंदर नाच रहे होते। फिर एक दिन मैं इनको लेकर गई हूँ टीगोलिनो। इसका नाम टीगोलिनो इसलिए है कि ये इन्होंने टीगर कहते हैं या टाइगर को, उसका सारा जो है थीम है और यहाँ पे जगह जगह टाइगर्स की ही वो उन्होंने उसी थीम को फॉलो किया हुआ है और उसी की तस्वीरें बनी हैं, तो इसलिए इसका नाम टीगोलिनो है। इंडोर है ये सारा। तो वहाँ से मैंने उसकी बहुत ज़्यादा वीडियो नहीं बनाई, मैं पहले भी शेयर कर चुकी हूँ। नेक्स्ट डे हम लोगों ने की ग्रिल पार्टी, बारबेक्यू, सिर्फ अपनी फैमिली के साथ। फैमिली टाइम भी होना चाहिए, बहुत मज़ा आता है, बहुत इंजॉय करते हैं, बड़ा हेल्दी लगता है। आप हों, आपके हस्बैंड हों, आपके बच्चे हों, बहुत मज़ा आता है। और बच्चों ने बाबा से पहले ही प्रॉमिस ले लिया था कि हमने भी साथ बारबेक्यू करना है, क्योंकि बारबेक्यू की स्टिक्स पकड़नी है हमने भी, आपके पास भी हमें जाना अलाउ होगा। क्योंकि मेरे आपने बच्चे देखे हैं vlog में, मेरे बच्चे इतने ज़्यादा बड़े नहीं हैं। मीरब ग्यारह साल की है, फिर अमाद है वो अभी अभी टेन का हुआ है माशाल्लाह, फिर मनाल है। अमाद की बर्थडे गुजरी थी जो हम लोग सेलिब्रेट नहीं कर सके क्योंकि बच्चे बीमार थे। तो बस इसी तरह जो यहाँ पे वीरुस आया, वायरस आया हुआ है, उसकी वजह से ना बच्चों को वॉमिटिंग और पेट ख़राब, तो ये सिलसिले चल रहे थे, जिसकी वजह से मेरे vlog भी बहुत डिले हो रहे थे। और जैसे कि मैंने पहले भी बताया है कि बच्चों के मिड टर्म के बाद ये लास्ट टर्म में और इनके वो भी हो रहे हैं, टेस्ट भी हो रहे हैं। तो बस इन्हीं सारी चीज़ों को लेके ना, और बाहर भी हमारा इतना नहीं निकलना हो रहा था, तो ये फाइव आई हैं बच्चों को इकट्ठी हॉलीडेज़, तो हम लोगों ने भी इंजॉय किया, थोड़ा सा सुकून भी किया कि अच्छा ये जो एकदम से इतना काम, इतना प्रेशर हो गया ना, ये थोड़ा सा कम होगा और रिलीज़ करेंगे ना, हमें भी रिलीफ़ मिलेगा और थोड़ा सा हम लोग भी ये सारे जो कामों से अपने आप को रिलीज़ करेंगे। तो जी आ, हमारा बारबेक्यू बहुत ज़बरदस्त रहा। बहुत कहा हम मेरे हस्बैंड ने कि ठहर जाओ, अभी नीचे जो लकड़ियाँ हैं उसको सारे कोयलों को अच्छी तरह से जल लेने दो। लेकिन हम लोग इतने बेसब्रे हुए थे <laughs> क्योंकि भूख लग रही थी। हम लोगों ने प्लान किया था ये लंच का दोपहर को, और क्योंकि ये हमारी अपनी जगह है तो हमें कहीं पर जाना नहीं था। हमारी ग्रिल भी पड़ी हुई थी, हमारी सीखें भी पड़ी हुई थी, तो सारा कुछ था। और लेकिन मेरे हस्बैंड चले गए थे जिम, वो वहाँ से आए हैं और उसके बाद फिर हम लोग इकट्ठे हुए हैं। हम लोगों ने फिर इसको शुरू किया क्योंकि स्टार्ट तो उन्होंने ही करना होता है, कोयलों को आग लगा कर देनी होती है। और बच्चे खड़े हुए हैं सारे। वो हम तो माँ बाप तो भूख बर्दाश्त कर लेते हैं, लेकिन वो फुल इस टाइम जो है ना अरूज पर है उनकी भूख और बस मामा भूख लग रही है जल्दी दें। तो बड़ा मज़ा आया, बड़ा एंजॉय किया। आप लोग भी अपना टाइम बच्चों के साथ स्पेंड किया करें, फ्रेंड्स के साथ भी बहुत मज़ा आता है, वो भी इंशाल्लाह हम करेंगे, प्लान कर रहे हैं। बस फ्रेंड्स के साथ इस तरह है ना कि जब आप प्लान करते हो तो कभी किसी के घर में कोई प्रॉब्लम हो जाती है, कभी आपके ख़ुद के साथ हो जाती है, तो वो प्रोग्राम बनते बनते ना प्रोग्राम डिले हो जाता है। और बाज़ टाइम तो डिले होते होते ना प्रोग्राम ख़त्म ही हो जाता है, प्रोग्राम दम ही तोड़ देता है बेचारा, <laughs> उसकी मौत ही वाक़ हो जाती है। तो अब जब हमारा दिल करता है हम लोग फिर फ़ौरन से अपना एक फ़ैमिली प्लान कर लेते हैं। तो इंशाअल्लाह मैं अपनी फ्रेंड्स के साथ भी करूँगी, वो भी हम गेट टुगेदर करेंगे। तो इस तरह से हमारा माशाअल्लाह वीकेंड भी अच्छा रहा, बच्चों ने भी खूब इंजॉय किया। अमाद भी अपने गिफ्ट्स ले आया था जाके, जो मैंने लास्ट व्लॉग में आप लोगों के साथ शेयर भी किया था। और हिम्मत नहीं थी कि इसको सारा जो खिलारा हमने डाला हुआ था इसको समेटते भी। बस हम लोग फिर खा पी के ना तो आराम किया। ये तो मैंने सारा फिर नेक्स्ट डे किया था, मैंने अपने हस्बैंड के साथ मिल के किया था। बच्चे स्कूल चले गए थे क्योंकि इसके बाद बच्चों का स्कूल था, स्कूल बच्चों के खुल गए थे। तो ये बस छोटे छोटे क्लिप्स मैंने सब इकट्ठे करके रखे हुए थे। मेरी कोशिश है कि मैं इंशाअल्लाह क्लिप्स जो हैं उनको एडिट करूं और उनको डाला करूं, लेकिन बस यहाँ पर ना हम लोग बहुत ज़्यादा हमें काम होता है, अंदर का बाहर का, बहुत ज़्यादा ज़िम्मेदारियाँ यहाँ पर माओं की भी होती हैं। अगर फ़ादर कर रहे हैं तो मुझे तो ऐसे लगता है कि हम लोग जो मदर्स हैं वो उनसे भी ज़्यादा कर रही हैं। वो तो एक दफ़ा चले गए हैं ना अपने काम पर, उसके बाद कोई चीज़ आपकी ख़त्म हो गई, आपको बाहर भी जाना पड़ रहा है, आपको बच्चों को भी लाना पड़ रहा है, आपको घर का भी ईच एंड एवरीथिंग ख़ुद करनी पड़ रही है। तो काफ़ी ज़्यादा बर्डन हो जाता है, जिसकी वजह से वीडियोस भी बहुत डिले हो रही हैं, नहीं बन पा रहे मेरे से व्लॉग। कोशिश करती हूँ, शौक़ है मुझे, मुझे पता है मेरी वीडियोस रीच में भी नहीं आ रही, मेरे व्यूज़ भी बहुत गिर गए हैं, लेकिन फिर भी चलें जितनी मेरे <laughs> से कोशिश हो रही है मैं अपनी एफ़र्ट करती रहूँगी इंशाअल्लाह। उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छी लगे। कोशिश करती हूँ, मेहनत करती हूँ, बनाती हूँ, लेकिन पता नहीं क्यों कि रीच में नहीं जा रही, शायद डिले होने की वजह से आप लोगों को पसंद नहीं आ रही, क्या है मुझे अभी इस बारे में इतना ज़्यादा मेरा एक्सपीरियंस नहीं है। कोशिश करती हूँ कि मैं अपनी तरफ से अच्छा बनाऊँ, अच्छा दिखा सकूँ, लेकिन I don't know कि कहाँ पे मिस्टेक हो रही है। इसके बाद हम लोग गए हैं वॉक करने के लिए, मतलब फ़ौरन नहीं चले गए, बहुत ज़्यादा थक गए थे, तीन घंटे खड़े हो के ये आए हैं, काफ़ी देर रेस्ट किया हम लोगों ने क्योंकि लंच का था सारा वो हमारा पाँच बजे हम लोग ना फ़ारिग हो गए थे क्योंकि सिर्फ हम लोग थे तो बहुत ज़्यादा तो हमने बनाना नहीं था। बच्चे मेरे छोटे हैं, वो तो एक एक बेचारे कबाब खा के डन हो जाते हैं।
दोबारा से तैयारी की, बैक टू स्कूल बच्चों के लोगों ने।
तो बस ये वॉक के बाद हम के कपड़े निकाले, यूनिफॉर्म तो यहाँ पे होते नहीं हैं, कलर्ड ही बच्चों ने पहनना होता है। मीरब तो अब मोस्टली खुद ही चूज़ करती है कि उसने क्या पहनना है। अमाद और मनाल के मैं निकालती हूँ। तो यहाँ पे मैं अपना व्लॉग करती हूँ ख़त्म। फिर मिलेंगे इंशाल्लाह नए व्लॉग के साथ, नई वीडियो के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।